नमस्कार, मैं मोहम्मद आसिफ और आप देख रहे हैं SPN9news। पीछे जो आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, आप देखकर ही समझ गए होंगे कि मैं bbc documentary की बात कर रहा हूँ। बीबीसी के दफ्तर पर छापेमारी हुई। जिस दिन छापा हुआ, अधिकारी 3 दिन तक ऑफिस में रहे, लैपटॉप ले लिए, कंप्यूटर ले लिए, ये तमाम चीज़ जो डेस्क देख रहे हैं ये भी ले लिया वहाँ के वर्करों का, कर्मचारियों का, और उसके बाद खुलासे हुए। हालांकि अभी तक ज-, अ, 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 आईटी का जो रेड पड़ा उन्होंने बातें नहीं रखी कि क्या मिला नहीं मिला, हालांकि उन्होंने कहा कि हम सर्वे कर रहे हैं। लेकिन ये मामला अब सिर्फ देश भर में नहीं, पूरी दुनिया में हंगामा मचने लगा है। आप देख रहे हैं कि अमेरिका के सबसे बड़े अरबपति का बयान आ चुका है कि bbc documentary पर, अ, जो मोदी जी फंस रहे थे, इस वजह से दरअसल जो है उन पर छापा पड़ा। जॉर्ज साहब का ये बयान आया। कांग्रेस वैसे ही हमलावर है कि आज देश में मीडिया को ख़त्म कर रही है तमाम चीज़ें। लेकिन मेरा दो सवाल अहम है, दोनों सवाल को समझ लेते हैं कि क्या वाकई में bbc Office पे, उनके दफ्तर पे इसलिए छापेमारी हुई क्योंकि bbc documentary बनी, मोदी जी का सवाल पूछा गया, 2002 दंगे का च-, चर्चा की गई, क्या इस वजह से या फिर वाकई में इस वजह से क्योंकि मोदी जी कहीं ना कहीं मोदी सरकार से सवाल पूछ रही थी बीबीसी, या इस वजह से लोग अब जो जानकार हैं कह रहे हैं कि दरअसल बीबीसी निष्पक्ष पत्रकारिता कर रहा था, जिसकी वजह से मोदी सरकार ने जानबूझकर ऐसी कार्रवाई की। अब जरा सा बीजेपी का रुख रखते हैं। बीजेपी ये कह रही भाई आपको संविधान कानून पे यकीन नहीं है। क्यों नहीं है यकीन? क्योंकि वो ईमानदारी से तो काम कर रहा है। तो क्या बीबीसी कोई एक्शन लेगा मोदी सरकार के खिलाफ? क्या बीबीसी कोई कार्रवाई करेगा कि अगर, क्योंकि लोग आरोप लगा रहे हैं, विपक्ष आरोप लगा रहा है कि मोदी सरकार की जो एजेंसियां हैं, चाहे वो सीबीआई हो, ईडी हो, तमाम जो है एजेंसियां हैं, वो उनके इशारों पे काम कर रही है। अगर ऐसा है तब तो फिर बीबीसी क्या कोई एक्शन लेगा? क्या कोई मोदी सरकार पे कोई एक्शन लेगा? ये एक बड़ा सवाल है, क्योंकि बीबीसी जानता है अब छोटा मोटा प्लेटफॉर्म नहीं है, और यही वजह है कि ये तमाम सवाल उठने शुरू हो गए हैं। हालांकि बीबीसी पे छापेमारी पे दर्शकों आपका क्या रुख है, आप क्या सोचते हैं, हमें कमेंट कर बताइए। साथ ही साथ क्या मोदी सरकार जानबूझकर छापे मरवाई है, ये भी हमें जरूर बताइएगा। आज के लिए इतना ही, मुझे दीजिए इजाजत और आप देखते रहे SPN9news। नमस्कार।